हाई गाईज इंपावर आफ लेंड यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है गाईज हम सभी लोगों के लिए यार ओसी आर ऑप्टिकल केरेक्टर रेकेगनिसेशन बहुत ही जरूरी है यानि कि ओसी आर पे हम बहुत ही ज्यादा डिपेंड है फिर वह चाहे क्यों न अपने PDFs को read करना हो अपने फोटो सको read करना हो या फिर कोई screenshot read करना हो मतलब read कुछ भी करना हो बट OCR हमारे लिए बहुत जरूरी है इसी लिए इसलिए हम लोग मोबाइल पर अपने लिए अच्छा से अच्छा OCR एप यानि फोटो रीड करने वाला एप, पीडियो प्रीड करने वाला एप खोजते ही रहते हैं यार लेकिन ये सारी चीजे लेपटॉप कम्प्यूटर में बहुत ही कम हम लोग करते हैं तो आज मैं लेकर आगया हूँ आपके सामने एक ब्रैंड न्यू वीडियो और इसमें मैं कम्पेर करूँगा जाउज वर्सेस एन्वीडिये किसका OCR अच्छा है, कौन से OCR को आप यूज कर सकते हैं, कितना मज़ा आने वाला है ये सब कुछ जानने के लिए एन्ड में बनाव एन्ड तक वीडियो जरूर देखना है, तो भाई बस चलता हूँ अपने कम्पेर की और और एन्ड में मैं ये भी बताऊँगा कि आपको कौन सा OCR यूज करना चाहिए, तो वीडियो तो एन्ड तक जरूर देखना मज़ा ब कम्पेर कर रहा हूँ और मज़ा तो बाकी आने वाला ही है, तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको इंशूर कर दूं कि एन्ड ये में मैं किसी भी प्रकार का कोई भी OCR का एड ओन यूज नहीं करूंगा, नहीं जॉज में किसी भी प्रकार का थर्ड पार्टी की कोई भी स् स्यादा है, किस में accuracy है, कौन सा fast है, उसी को मैं यहाँ पर winner बनाने वाला हूँ, तो सबसे पहले अभी हमारा nvda on है, और इसमें पहले चल के चेक कर लेता हूँ कि कोई add-on तो install नहीं है, nvda menu, nvda menu मैं यहाँ down arrow से tools में जाता हूँ, अब यहाँ पर मैं add-ons में जाता हूँ enter की press करता हूँ, तो एक click skip है, जो speak करता है हमारे click board के लिए, वो है add-on, IBM TTS का driver है, यह IBM TTS package library है, यह OBS studio का एक add-on है, open link with यह add-on है, जो link को open किसे करना है, वो दिखाता है, और यह WhatsApp desktop है, और इसके नीचे कुछ भी नहीं है, तो आप लोगों को पता चलिए होगा कि इसमें मैं कोई भी ऐसा add-on use नहीं किया हूँ, कि जो OCR को enhance करता हो, या OCR की accuracy speed को बढ़ाता हो, और यह सारी चीजें मैं बिना internet के करूँगा, कौन सा बिना internet में अच्छा over करता है, वो मैं देखूँगा, अब मैं अपना internet चेक करत हूँ, तो अभी हमारा internet access है, इसे मैं off करता हूँ पहले तो, तो wifi प्रेस है, इसे not press करता हूँ, अभी है मेरा internet कहीं से भी connect नहीं है, अभी है मैं अपने desktop पे आ गया, अभी हमारे पास NBDA है, सबसे पहले चलता हूँ किसी एक photo में, अब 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 न्यू डिस्क में आया, my profile में जाता हूँ, इसके अंदर आ गया, my document के अंदर आया, अब इसे मैं यहां पर, यानि desktop पर लेके आ गया, यह एक photo है, जैसे किसे मैं open करता हूँ, यह मेरा disability certificate है, अब इसका जो command है, insert, और वो press करता हूँ, content is not visible, content is not visible, तो यहां पर बता रहा है, content is not visible, तो यह तो भै, read नहीं कर रहा है, बिना किसी भी, content is not visible, अब इसे मैं visible करता हूँ, यह पूरी तरह से full screen में, content is not visible, button, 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 button collapsed, button, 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 system menu, close E, desktop list, disability certificate 7, context menu, open O, edit with paint 3, set as desktop, edit E, print P, share with, rotate, right T, rotate, left L, cast a device submit, move to OneDrive M, scan with Microsoft, share, open with submenu H, यहां पर open with, paint 3D, यहां पर भी कोई option नहीं, तो इस पे एक बार और एंटर तरके देखें तरके देखें तरके अरेट दरता है कि नहीं तो यह फिलाल तो हमारा OCR NVIDIA के तो काम से गया चलियो इसकी सेटिंग में देख लेते हैं फुट गड़बड़ी तो नहीं सेटिंग में आया हमें अब बिंडियो ओसी आर में आ गया तो यहां पे देख लेते हैं कौन-कौन सी लेंगवेजेस हैं तो बस एक ही लेंगवेज है तो यहां पर कोई भी जेटिंग नहीं अगर मैं इसे एंटर करके अब मैं अपने जॉज को अन करता हूं और इसको हटाता हूं अब यह मेरा जॉज 2022 अप्रेल एडिशन अन हो गया है अब इसपे भी मैं अप्लिकेशन की प्रेस करता हूं अब इसपे हम क्लिक करेंगो तो हमारा जो कॉंटेंट है इसे पर इंटर करता हूं और इंटरनेट वगरा तो कनेक्ट है नहीं तो बोल रहा है कि डाकुमेंट ओस्यार करना इस्टार्ट कर दिया है आप पा जो रिजन अटाएगा वो राइट साइट अप में आएगा तो यह मैं इसली रिट कर पा रहा हूं और वर्ड टो यह मैं इसली रिट कर पा रहा हूं और वर्ड तो याब बाई करेक्टर बाई वर्ड बाई लाइन और अगर आम चाहें तो इसे सेलेक्ट अल करके इसे कॉपी कर सकते हैं और कहीं भी सेम पेस्ट कर सकते हैं जैसे की नोटपैड में दिखा ही देता हूं नोटपैड अभी यहां पर मैं प्रेस्ट किया अभी इसे मैंने डिलीट कर दिया यहां से तो अभी फिलाल आपने जो देखा कि एंवीडिये का जो OCR है बीना किसी add-on के कुछ भी रीड नहीं कर रहा है यह 2022.1 में और जोज का जो OCR है वो इमेज को बहुत ही बड़िया से पढ़ रहा है अगले वीडियो में PDF का कंपेर करेंगे और एक बड़ा वाला PDF लाएंगे देखेंगे क्या होता है और कैसे रीड करता है एंवीडिय या फिर जोज तो अगले वीडियो का इंतिजार जरूर करिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजे अगला वीडियो PDF का कंपेर जरूर करेंगे